Hello everyone, this is Patil और आज के इसमें बात करेंगे अपने सब्जेक्ट के बारे में जिसका नाम है scripting language. ठीक है, ये RGPV diploma CSE 3rd Sem का एक बहुत ही प्यारा सब्जेक्ट है। ठीक है, बहुत मजा आएगा अपन को इसको सब्जेक्ट को पढ़ने में। का, अपन लोग जब सब्जेक्ट में धीरे धीरे फ्लो में आगे बढ़ेंगे ना, तब उनको लगेगा यार अपन python लैंग्वेज ही पढ़ रहे हैं क्या, क्योंकि उस python को ही सेटअप करना है, उसका ही कोड लिखना है, वेरिएबल्स डाटा टाइप्स पढ़ने हैं, लूप्स पढ़ने हैं, कंडीशनल्स पढ़ने हैं। ठीक है, तो python लैंग्वेज ही आप मान लीजिए कि आपका जो मिनी कोर्स है python का क्रैश कोर्स, वही आपको मिल रहा है। ठीक है, तो scripting language अपन पूरा ए टू जेड अच्छे से पांचों यूनिट बहुत प्यारे तरीके से करेंगे। और मैं ये बोलूंगा यार कि जब आप ये यूनिट कर लेंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा यार मैं python programming language को अच्छे से सीख चुका हूँ। ठीक है, जितना मतलब अपन को आनी चाहिए, जितना इंडस्ट्री में मांगते हैं उतना तो अपन सीख चुके हैं। उसके बाद एडवांस लेवल में थोड़ा सा गेम वेम बनाना, उसके लिए थोड़ी अलग चीज़ें यूज होती है, वो अपन जब python का जो मैं कोर्स पढ़ा रहा हूँ EDUCATION POINT CODING channel पे, वहां पे आप सीख जाइएगा। ठीक है, बट ये वाले उसमें आपको python का फुल फ्लेश कोर्स भी मिलेगा, क्योंकि इसमें सारी चीज़ें python से रिलेटेड है ना। बहुत अच्छे तरीके से अपन इस चीज़ को कवर करेंगे, है ना। तो अपन को समझ आ गया scripting language. अपन आज के इस वीडियो से स्टार्ट करने वाले, ये अपना फर्स्ट लेक्चर रहने वाला introduction पार्ट, जिसमें पढ़ेंगे introduction to scripting language. ठीक है, आज जानेंगे कि scripting language क्या होती है, बेसिक चीजें देखेंगे। और इस चीजों को मैं बता दूं स्टार्टिंग में ही कि जो अपना ये कोर्स रहने वाला है इसमें अपन दो चीजों दो तरह से पढ़ेंगे। सबसे पहला हो गया थ्योरेटिकल वे, सेकंड हो गया प्रैक्टिकल वे। थ्योरेटिकल वे मतलब भैया जैसे मैं जो भी चीज कोड करवा रहा हूँ, ठीक है, या फिर सेटिंग वेटिंग भी लिखवा रहा हूँ, ठीक है, किस तरह से सेटअप करना है अपन को python को, या फिर कोड जिस तरह से लिखना है, कोडिंग किस तरह से करनी है, उस सब का मैं थ्योरेटिकल पार्ट भी आपको बता रहा हूँ कि इसको एग्जाम में अगर आए, ये प्रैक्टिकली चीज तो मैंने आपको बता दी, कोड करके भी बता दी, सारी चीजें करवा दी, बट अगर पूछा जाए कि यार python को किस तरह से सेटअप किया जाता है या क्या क्या चीजें किस तरह से कोड की जाती है, है ना, वो सारी चीजें मैं जो आपको थ्योरेटिकल वे से भी आपको लिखवा रहा हूँ। और वो चीज को आपको क्या करना है, अपनी जो नोटबुक आप बनाएंगे स्टार्टिंग से ही आप बनाएंगे, उसमें इस चीज को लिखते हुए चलना है, क्योंकि जब आप इस चीज को लिखते हुए चलेंगे ना, लास्ट में आपको बहुत आसानी होगी। एग्जाम में ऐसा नहीं है कि आपको बोलेगा कि यार मेरे को ये कंप्यूटर में कोड चला के देखा, वो आपको बोलेगा यार मैं कॉपी दे रहा हूँ, उसमें इस तरह का क्वेश्चन लिखता हूँ कि यार सेटअप करिए python को, ठीक है, और उसको आपको सेटअप की उसकी जो प्रोसेस रहती है वो सारी लिख के बतानी पड़ेगी। तो मैं वो आज सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करूंगा, सारे नोट्स आपको लिखवाऊंगा और उसको उस चीज़ों को अपन प्रैक्टिकली वे से समझेंगे भी। तो मेरा प्रैक्टिकल और थ्योरेटिकल वे दोनों समझ में आ गया आपको किस, किस वे में बोल रहा था मैं, है ना। तो वीडियो में बस एंड तक बने रहना, बहुत मजे के साथ अपन चीज़ें सीखेंगे। और ये जो कोर्स अपना रहने वाला है, मैं पहले बता दूं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि ये जो अपना कोर्स रहने वाला है ये पेड कोर्स रहने वाला है, ठीक है। RGPV diploma 3rd Sem में टोटल फाइव चैप्टर, फाइव सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। पहला हो गया अपना एल्गोरिथम, डाटा स्ट्रक्चर, उसके बाद कंप्यूटर प्रोग्रामिंग, कंप्यूटर आर्किटेक्चर और अपना जो है scripting language. तो इसमें से जो अपने तीन कोर्सेज हैं, तीन कोर्सेज कौन से भैया, कंप्यूटर आर्किटेक्चर, कंप्यूटर प्रोग्रामिंग और अपना एल्गोरिथम। ये तीनों सब्जेक्ट जो हैं ये यूट्यूब पे एब्सोल्युटली फ्री है, ठीक है। आपको इनकी क्लासेस फ्री मिलेगी यूट्यूब पे सारी की सारी यूनिट। बट दो कोर्सेज जो हैं अपना डाटा स्ट्रक्चर और scripting language, ये बस एक्स्ट्रा फ्रॉम भैया ने जो है पेड रखे हैं, है ना। तो अगर आपको लगता है कि यार ये वाले सब्जेक्ट को थोड़ा अच्छे से इन डेप्थ डिटेल में पढ़ना है और कहीं पे अच्छा मतलब प्रोफेसर कॉलेज में समझा रहा हूँ, अच्छे समझ में नहीं आ रहा है, तो सिंपली आप इन दो सब्जेक्ट का कोर्स लेके पढ़ सकते हैं, बाकी तीन सब्जेक्ट जो है आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगे। तो हो गया, बहुत सारी चीज़ें अपने साथ डिस्कस हो गई। और ये कुछ डेमो लेक्चर्स हैं, चार से तीन से चार डेमो लेक्चर्स डलेंगे, ठीक है। तो इसमें आप देख लेंगे कि यार अपन दोनों, आपका और मेरा कनेक्शन अच्छे से बिल्ड हो पा रहा है कि नहीं, आपको समझ में आ रहा है क्या जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, जिससे आप जब कोर्स में कोर्स ले परचेज करें तो वहां पे आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो चलिए बिना टाइम इसके अपन डायरेक्ट वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखता है आखिर scripting language क्या होती है, what is scripting language, ठीक है। तो सबसे पहले थोड़ी डेफिनेशन पढ़ ले, मैं फिर आपको अच्छे से समझाऊंगा इसको scripting language क्या बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, scripting language are programming language design for automate task, ठीक है। किसी भी टास्क को ऑटोमेट करने के लिए जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस यूज की जाती है उसी को अपन बोलते हैं क्या, scripting language, है ना। scripting language को आ, मैं बोलूंगा थोड़ा सा अपन आगे चलेंगे ना, तब मैं आपको जब इसको डिफरेंट करूंगा, क्योंकि बहुत से लोग समझते हैं यार scripting language और programming language दोनों सेम ही होती है, बट इन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। अभी आपको जब डिफरेंस क्लियर करूंगा तब आपको scripting language अलग से क्या होती है और programming language क्या होती है वो आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अभी सिंपल आपको ध्यान ये रखना है कि यार scripting language अपनी python हो गई, पीरल हो गई, रूबी हो गई, जावास्क्रिप्ट हो गई, ये कुछ लैंग्वेज जो सुनी अपन ने, इसको अपन बोलते हैं, इनको जो कैरेक्टर होता है, अगर इसको बोलेंगे कि यार ये सब कौन कौन सी लैंग्वेज, तो अपन बोलेंगे ये scripting language है। वहीं अगर बात करें सी की, सी प्लस प्लस की, जावा की, अब पूछेंगे यार ये कौन सी लैंग्वेज, ये है programming language है। अब ये क्या है, किस किस तरह से इसका डिफरेंस है, ये आगे बात करेंगे। अभी सिंपल अपन को ये समझना है यार scripting language क्या होती है, programming language जो टास्क रहते हैं, ठीक है, कुछ भी टास्क अपन को परफॉर्म करवाने रहते हैं उसको ऑटोमेट करने के काम आती है, ठीक है। उसके बाद बात करें, they are often use for writing short program और script that perform specific functions. Specific function अपन को जब परफॉर्म कराना रहता है, ठीक है, और मतलब शॉर्ट बहुत ही छोटा सा जो है टास्क अपन को परफॉर्म कराना रहता है, उसमें ये बहुत ज्यादा यूज्ड होती है, ठीक है। ये चीज अपन क्लियर हो गई। उसके बाद इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं बाद में, जब ये अभी थोड़ा सा रुके रहना है ना, बहुत से लोगों को लग रहा होगा यार अभी scripting language अपन को समझ में नहीं आई है, अभी अपन लोग थोड़ा सा जब आगे देखेंगे उसके बाद जब पीछे आके इस चीज को कनेक्ट करेंगे आपको चीजें क्लियर हो रही होगी, ठीक है। तो इसके कुछ फंक्शंस देख लेते हैं, की फीचर्स। एग्जाम में आए तो आप ये चीज लिखेंगे, ठीक है, इसलिए मैं सारे नोट्स बनाते हुए चल रहा हूँ। Interpreted code is executed line by line interpreter, ठीक है। जो scripting language हो गई, जैसे python हो गई, पीरल हो गई, रूबी हो गई, जावास्क्रिप्ट हो गई, इसमें क्या है कोड जो है वो लाइन बाय लाइन रन होता है इंटरप्रेटर के थ्रू। बट वहीं अगर आ, किसकी बात करें अपनी सी सी की, सी प्लस प्लस की, उसमें कोड किस तरह से रन हो रहा है, मशीन कोड के द्वारा पहले रन किया जाता है, ठीक है, इसलिए वो फास्टर भी होती है। अभी आगे उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद light weight, use for small task and automation, not full scale application. Full scale application अगर बहुत ही ज़्यादा बड़ा कोड लिखना है उसके लिए जो है ये थोड़ी सी क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। बट अगर बात करें स्मॉल टास्क की या ऑटोमेशन अगर किस चीज़ में करवाना है उसके लिए जो है scripting language बहुत ज़्यादा यूज्ड होती है, है ना। उसके बाद right to Easy to write and read, syntax is simple, making it is accessible for beginner. अगर बिगिनर की बात करें, जैसे हो गया आप हो गया, मैं हो गया, ठीक है, जिसने कोडिंग की लाइन में पहली बार अभी कदम रखा है, ठीक है, तो उसके लिए जो scripting language है वो क्या है, बहुत ज़्यादा एक बोले तो बिगिनर फ्रेंडली हो जाती है, क्योंकि उसका जो बेसिक सिंटैक्स रहता है ना कोड को एग्जीक्यूट करने का, वो बहुत सिंपल रहता है। जैसे अगर बात करें python के बारे में, अगर किसी चीज़ को प्रिंट कराना है, आउटपुट में प्रिंट कराना है, तो बहुत सी लैंग्वेज में इतना बड़ा कोड ले, जैसे सी प्लस प्लस अगर कंपेयर करूँ तो वहाँ पे आपको बहुत बड़ा सिंटैक्स लिखना पड़ेगा, जैसे इंक्लूड आई स्ट्रीम, फिर देन उसके बाद using name space S T D, फिर इंट मेन, उसके बाद सी आउट, है ना, और जो भी अपन को प्रिंट कराना है, फिर एंडल डालना पड़ेगा उस चीज़ को नीचे लाने के लिए, फिर रिटर्न टाइप लिख के फिर उस जो अपने इंडेंटेशन है वो सारी चीज़ें लगानी पड़ेगी। बट अगर वही बात करें उसके कंपेयर करें python से, तो python में क्या करना है, सिंपल लिखना है print hello world, print education point coding, तो अपने जो आउटपुट में ये चीज़ प्रिंट हो रही होगी। ये चीज़ क्लियर हुई आपको, ठीक है। तो इसलिए अपन इस चीज़ को सिंपल बोलते हैं, easy to write and read. Syntax जो रहता है इसका बहुत ज़्यादा सिंपल रहता है, जो बिगिनर फ्रेंडली बंदा है वो भी आपको इस, इसको आराम से समझ सकता है, एक्सेस कर सकता है, ठीक है। उसके बाद करें पोर्टेबिलिटी की, can run on multiple platform without needing modification, ठीक है। ये कोई हर प्लेटफॉर्म पे जो है आराम से चल सकती है। इसका अगर एक कोड की बात करें कि यार एक कोड अपन ने लिख दिया अपनी विंडोज पे, ठीक है, अगर उसको अपन को चलाना है मैक पे, वो भी आराम से चल जाएगा। अगर मैक वाला कोड जो है वो अपन को चलाना है लिनक्स पे, वो भी आराम से चल जाएगा। तो वही ये पॉइंट लिखा है की फीचर्स में, ये बहुत ज़्यादा पोर्टेबल है, इसका जो रन है मतलब कोड है उसको अपन आराम से मल्टीपल प्लेटफॉर्म पे रन कर सकते हैं, किसी भी मॉडिफिकेशन की वहाँ पे नीड नहीं है, ठीक है। उसके बाद automation friendly, often use for automatic repeated task, बहुत ज़्यादा यूज की जाती है कब, जो अपने ऑटोमेटिव टास्क रहते हैं उसमें, ठीक है। आई होप अपन को scripting language क्या होती है, उसके की फीचर्स क्या हैं, वो चीज़ क्लियर हो गई होगी। इसका डिफरेंस जब देख रहे होंगे तब scripting को अपना प्रोग्रामिंग से थोड़ा डिफर करके देखेंगे तब अपन को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अभी क्या करना है, सिंपल इस चीज़ को आपको नोट कर लेना है, है ना। अपनी जो नोटबुक है आप बना रहे हैं उसमें इस चीज़ को आप नोट कर लीजिए, जिससे जब एग्जाम में आपको लिखने के लिए आए कि भैया scripting language क्या होती है, तो जितनी भी चीज़ अभी मैं आगे लिखवाते जा रहा हूँ इस लेक्चर में, वो सारी चीज़ आप एग्जाम में लिख के आ जाइएगा अगर scripting language का क्वेश्चन पूछ लिया गया तो, ठीक है। तो अभी आप इस चीज़ को नोट कर लीजिए, देन फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आगे बढ़ा जाए, देखा जाए कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ scripting language, क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है scripting language की। सबसे पहली कैरेक्टर कैरेक्टरिस्टिक्स है इंटरप्रेटेड लैंग्वेज, ठीक है। अभी मैंने आपके लिए आपको बताया था कि क्या scripting are executed by interpreter not compiled into machine code. ये मशीन कोड में जो है कंपाइल्ड नहीं होती, इसको क्या करता है, ये इंटरप्रेटेड में एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। उसके बाद सेकंड चीज डायनेमिकली टाइप, ये क्या है, डायनेमिकली डायनेमिकली टाइप लैंग्वेज है। अब ये डायनेमिकली टाइप क्या होता है भैया, no need to declare variable types explicitly, the language assign type of run time, ठीक है। इसमें कोई भी वेरिएबल को जो है असाइन करने की जरूरत नहीं पड़ती, अपने आप जो है रन टाइम पे वेरिएबल को असाइन कर लेता है, ठीक है, अपने आप बना लेता है। इसमें अलग से जो है अपन को बनाने की जरूरत नहीं पड़ती है। उसके बाद high level abstraction, provide built in functions and libraries for easier development, ठीक है। इसमें कुछ ऐसे जो अपनी scripting language है इसमें कुछ ऐसे बिल्ट इन फंक्शंस हैं, कुछ लाइब्रेरीज हैं कि जब अपन कोड को लिख रहे होते हैं ना, ठीक है, कुछ भी अपन को बड़ा सा प्रोजेक्ट बनाना है और अपन कोड लिख रहे हैं तो बहुत सारी चीजें ऐसी अपन को ऑनलाइन मिल जाती है, वो लाइब्रेरीज को बस अपन को कोड में ऐड करना पड़ता है, ठीक है। एक छोटा सा अपन लोग लिखेंगे वो वाली लाइब्रेरी जो है इसमें ऐड हो जाएगी, है ना, अपन को उतना बड़ा कोड जो है लिखने की वापस जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये चीज इसमें फीचर है, है ना। तो ये इसकी थर्ड कैरेक्टरिस्टिक। उसके बाद short development time, ideal for quick prototyping and development of small application, ठीक है। बहुत बड़े बड़े आपने बिजनेस देखे होंगे, है ना, बिजनेस मतलब सॉफ्टवेयर बिजनेसेस, जिसमें क्या होता है कि यार कोई भी सॉफ्टवेयर बनाना हो, कोई भी क्लाइंट आता है बोलता है यार हमारे लिए सॉफ्टवेयर बनाइए, तो उसको क्या है कि जो अपनी कंपनी रहती है उसको एक प्रोटोटाइप बना के देना पड़ा। प्रोटोटाइप मतलब उसमें कोई जैसे सिंपल सा ढांचा कि यार आपकी जो वेबसाइट दिखेगी, ठीक है, वो इस तरह से, या आपका जो ऐप्स दिखेगा वो इस तरह से दिखने वाला है, है ना। अब उसकी वो वर्किंग ना हो, उसमें बटन वटन चले उसकी कोई बट, बट एक प्रोटोटाइप सिंपल सा जिससे उसको समझ में आ जाए कि इस, इस तरह का बनने वाला है, है ना। तो उसके लिए जो लैंग्वेज यूज की जाती है ज्यादातर वो की जाती है python, क्योंकि इसमें बहुत ही फास्ट, बहुत ही जल्दी तरीके से अपन क्या करते हैं प्रोटोटाइप बना लेते हैं। वही ये पॉइंट लिखा है, क्या लिखा है, ideal for quick prototyping and development for small application, ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट क्या लिखा है, integration with other languages, can work with other programming languages like C और जावा फॉर स्पेसिफिक टास्क। ये आराम से अदर programming languages के साथ वर्क कर सकती है साथ में, है ना। जैसे कौन कौन सी लैंग्वेज हो गई, सी लैंग्वेज हो गई, जावा हो गई, फॉर स्पेसिफिक एक स्पेसिफिक टास्क के लिए अपन इस जो अपनी programming language है, scripting language है, इसका यूज में यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope अपन को scripting language की कैरेक्टरिस्टिक समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो इसको आपको नोट डाउन कर लेना। Then फिर अपन बढ़ते हैं थोड़ा सा डिफरेंसेस की तरफ। डिफरेंसेस जब एक बार देख लेंगे यार scripting language और programming language में क्या डिफरेंसेस हैं, तो अपन को चीजें और अच्छे से क्लियर हो रही होगी, माइंड क्लियर हो रहा होगा, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, then फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं डिफरेंसेस बिटवीन scripting language और programming language, ठीक है। तो इसको अब जब से अच्छे से समझ लेंगे तो अपन को बहुत सारी चीजें जो है दिमाग खुल रहा होगा, है ना। सबसे पहला पॉइंट की डिफरेंसेस क्या है, कंपाइलेशन और इंटरप्रिटेशन। कंपाइलेशन और इंटरप्रिटेशन के टाइम पे जो अपनी scripting language है, programming language किस तरह से वर्क करती है, ठीक है। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस की बात करें, जैसे हो गई कौन सी, C, C plus plus are compiled into machine code before execution, ठीक है। एग्जीक्यूशन होने से पहले ये करती है मशीन कोड में कंपाइल्ड होती है। बट वहीं अगर scripting language की बात करें, अब scripting language क्या, python हो गया, पीरल हो गया, are interpreted line by line at run time. Run time पे ही ये लाइन बाय लाइन जो है इंटरप्रेटेड करती है, ठीक है। उसके बाद एग्जीक्यूटेड एग्जीक्यूशन स्पीड, दोनों की बात करें अगर programming language और scripting language की, compiled language are faster, compiled की जगह अपन लिख सकते हैं programming language Are faster since they converted into machine code, क्योंकि ये मशीन कोड में कन्वर्ट करती है, इस वजह से क्या है, ये फास्ट है। अब ये कौन सी हो गई, ये जो अपनी सी और सी प्लस प्लस है, ये वाली programming language. वहीं अगर scripting लैंग्वेजेस की बात करें, scripting language कौन सी भैया, स्क्रिप्ट python और Perl are slower due to line by line interpretation, ठीक है, लाइन बाय लाइन इंटरप्रिटेशन करती है इसलिए ये स्लोअर है। अब आप बोलेंगे भैया कि जब मैं python में कोड को रन करा रहा होता हूँ या प्रिंट करके हेलो वर्ल्ड लिख रहा होता हूँ और प्रिंट करा रहा होता हूँ, तब मेरे को तो ऐसा नहीं लगता कि यार वो बहुत ज़्यादा स्लो हो रही है। जब मैं सी प्लस प्लस में करा तो मेरे को ऐसा नहीं लगता फास्ट हो रही है, मेरे को तो दोनों सेम टाइम लगता है। अब उसमें जो फर्क रहता है ना वो नैनो सेकंड का रहता है, ठीक है। नैनो सेकंड का मतलब जैसे एक सेकंड यहाँ पे मेरा पेन रखा है, मैंने यहाँ करके पेन उठाया, एक सेकंड को उठाया, वो सेकंड से भी बहुत ज़्यादा कम, उससे भी कम से कम सौ डेढ़ सौ, सौ डेढ़ सौ भी बहुत कम बोल दिया, लाखों गुना, उससे भी ज़्यादा जो उसको बोलते हैं उतना ज़्यादा स्लो और फास्टर टाइम होता है, ठीक है। तो उसको अपन लोग मेजर नहीं कर सकते, अपनी जो अपनी सोच है या फिर अपने माइंड है या फिर अपनी आंखों से उसको देख नहीं सकते, इसलिए अपन को दोनों चीज़ सेम लगती है। बट वही है, थोड़ा सा नैनो सेकेंड का फर्क हो रहा है, ये फास्ट होती है और जो अपनी scripting language होती है वो स्लो होती है, ठीक है। और उसके बाद अगर यूजेस की बात करें, programming language are use for building full applications, games, operating system, ठीक है। जो programming language है वो फुल एप्लीकेशंस बनाने के लिए जो यूज होती है। जैसे सी प्लस प्लस के बारे में सुना होगा आपने कि सी प्लस प्लस जो है वो बड़े बड़े गेम्स जो अपने बनते हैं वो सी प्लस प्लस लैंग्वेज के द्वारा बनते हैं। सी प्लस लैंग्वेज सीखते हैं, उसके आगे भी बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ती है, तब जाके अपना गेम का डेवलपमेंट होता है। क्या गेम डेवलपमेंट की फील्ड में जाना है तो आप सी प्लस प्लस सीख सकते हैं। उसके अलावा अगर बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम, जो बड़े बड़े ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे विंडोज़ हो गया, लिनक्स हो गया और अपना जो मैक हो गया, ये भी अपने क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाते हैं। तो ये जो बनते हैं वो किससे बनते हैं, सी प्लस प्लस हो गया, सी हो गया, जावा हो गया, इनकी मदद से वो चीज़ बनाई जाती है। उसके अलावा बात करें scripting language की, तो ये क्या है, ऑटोमेट स्मॉल टास्क, ऑटोमेट करने के लिए स्मॉल टास्क को उसके लिए यूज होता है। और enhance web development, web development को थोड़ा सा इनहेंस करने के लिए, जल्दी बनाने के लिए, फास्टर बनाने, क्योंकि आपने पढ़ा था कि इसमें बहुत सारी लाइब्रेरीज होती हैं, तो इसके लिए जो है अपनी scripting language यूज होती है। और जो programming language का यूज है वो है क्या, अपना गेम्स बनाना, ठीक है, बड़े बड़े गेम्स बनाना, जैसे पबजी हो गया, फ्री फायर हो गया, और क्या ही नाम लो, अभी यही दो ट्रेंड में चल रहे हैं, है ना। उसके अलावा जी टी ए फाइव बनाना, ठीक है, G T, G T A six आ गया अब तो, ठीक है। उसके अलावा जो अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है, ये बड़े बड़े काम के लिए अपन programming language यूज करते हैं, बट जो छोटे काम हो गया चीज़ों को ऑटोमेट करने के लिए और वेब डेवलपमेंट को एनहेंस करने, वेब डेवलपमेंट करने के लिए, उसके लिए अपन scripting लैंग्वेजेस यानी कि python और पीरल का यूज करते हैं, ठीक है। तो सिंपली आपको इसको नोट डाउन कर लेना है। वैसे तो पीरल, python और जावास्क्रिप्ट का भी जो है बैकएंड में यूज किया जाता है वेब डेवलपमेंट में, ठीक है। तो ये सारी चीजें हो गई, तो इसको आप नोट डाउन कर लेना। डिफरेंसेस की मदद से अपन को क्लियर हो गया है कि आखिर scripting language और programming language में क्या फर्क है, क्या क्या उसके यूजेस हैं, किस लिए वो काम आती है, है ना। तो इसको आप नोट डाउन कर लेना, देन फिर अपन आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब आगे बढ़ा जाए, देखा जाए कि सिंटेक्स और कॉम्प्लेक्स, चार पांच और डिफरेंसेस हैं, ठीक है, पांच डिफरेंसेस टोटल लिखे थे मैंने। तो सबसे फोर्थ वाला डिफरेंसेस क्या है, syntax complexity. Programming language tends to have more complex syntax and rule. अभी जो आपको बताया मैंने कि यार अगर सी प्लस प्लस की बात करें, सी प्लस प्लस लैंग्वेज की बात करें, ठीक, तो इसका अगर मैं बेसिक सिंटेक्स आपको बताऊं तो क्या है, दो मिनट, हैशटैग इंक्लूड, जैसे मुझे किसी चीज़ को हेलो वर्ल्ड ही प्रिंट कराना है, हैशटैग इंक्लूड आईओ स्ट्रीम, ठीक है। उसके बाद क्या लिखेंगे, यूजिंग नेम स्पेस एसटीडी, उसके बाद int main, int main square brackets curly brackets, उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे अपन सी आउट, मान लो हेलो वर्ल्ड जो है अपन को प्रिंट कराना है, ठीक है, और यहाँ पे सी आउट करके अपन ने लिख दिया एंडल। अब ये एंडल की यूज करते हैं कि अपना जो कोड है वो रन होने के बाद नेक्स्ट लाइन में चले जाए, है ना। और उसके बाद रिटर्न जीरो लगा देंगे और यहाँ से ब्रैकेट करली ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। तो ये कोड, इतना बड़ा कोड जो है अपन को लिखना पड़ता है सिर्फ एक चीज को प्रिंट कराने के लिए, जो क्या है हेलो वर्ल्ड। इसको सिर्फ प्रिंट कराने के लिए अपन को इतना बड़ा कोड सी प्लस प्लस में अगर लिखना चाहे तो लिखना पड़ेगा। बट वहीं अगर python की बात करें, वहीं अगर python की बात करो, यहाँ पे अपन को हेलो वर्ल्ड प्रिंट कराना है तो क्या लिखेंगे, प्रिंट हेलो वर्ल्ड, सिर्फ इतना सा स्टेटमेंट लिखेंगे और जो अपना हेलो वर्ल्ड है वो प्रिंट हो रहा होगा। तो अपन डिफरेंस समझ सकते हैं कि यार जो चीज़ अभी यहाँ पे लिखी उसको प्रैक्टिकली इसमें देखा, और प्रैक्टिकली अभी जब अपन लोग लेक्चर में थर्ड फोर्थ लेक्चर में आगे बढ़ेंगे, जब python को पहले सेटअप करेंगे उसके बाद चीज़ों को रन करेंगे, बेसिक सिंटैक्स लेंगे, तब अपन चीज़ों को अच्छे से देख रहे होंगे, है ना। तो अभी आपको बस इतना देखना है कि यार कॉम्प्लेक्स सिंप्लिसिटी कि यार programming language की बात करें, जब प्रोग्रामिंग सी प्लस प्लस मैंने लिया example, programming language tend to have more complex syntax and rule. इसके जो सिंटैक्स हो गए, रूल्स हो गए, वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। एक चीज को प्रिंट कराने के लिए इतना बड़ा कॉम्प्लेक्स सा कोड अपन को लिखना पड़ेगा। वहीं अगर scripting language की बात करें, है simpler and more readable syntax, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं सिंपल सा सिंटैक्स है, प्रिंट, जैसे अगर किसी चीज को प्रिंट कराना है तो प्रिंट हेलो वर्ल्ड कर दिया, किसी चीज को इनपुट लेना है तो इनपुट ये चीज कर दिया, है ना। तो बेसिक सा अपना जो है सिंपल सा जो अपना सिंटैक्स है और मोर रीडेबल है, आराम से कोई भी बंदा इसको रीड कर सकता है। ये चीज फोर पॉइंट क्लियर हो गया। उसके बाद development process, programming languages requires multiple steps, compilation, linking, ठीक है। programming language की बात करें तो ये मल्टीपल स्टेप्स रहती है, ठीक है, जैसे हो गया कंपाइलेशन हो गया, लिंकिंग हो गया। बट वहीं अगर scripting language की बात करें, are written in executed directly, ये रिटर्न आराम से सीधा लिख सकते हैं और डायरेक्टली ये एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं अपनी scripting language के बारे में, programming language के बारे में। ये कुछ की डिफरेंसेस हैं जो अगर एग्जाम में आते हैं लिखने को कि डिफाइन करिए scripting language क्या होती है और अपनी programming language क्या होती है, तो ये चीजें जो है आप वहां पे डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आप नोट कर लीजिए, then फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देख लिया जाए कॉमन scripting लैंग्वेजेस, ठीक है, कौन कौन सी scripting लैंग्वेजेस हैं उसके बारे में अपन थोड़ा सा बात कर लेते हैं। सबसे पहली जो ये आपको बताया scripting language में सबसे पहली जो है वो क्या है, python, ठीक है। Widely use for web development, data analysis, automation and artificial intelligence. Exam में भी आए, अगर आपको पूछा जाए कि यार scripting language कौन कौन सी है उसको थोड़ा डिफाइन करिए, तो आप इसी तरह से जो है एग्जाम में प्रेजेंट कर सकते हैं। python आप लिखिएगा, उसके बाद आ, वो कहाँ कहाँ किस किस जगह पे यूज होती है, जैसे इसमें लिखा है मैंने widely use for web development, web development की फील्ड में बात करें, अगर डाटा एनालिसिस की बात करें, ऑटोमेशन की बात करें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें, तो ये कुछ फील्ड्स है जहां पे अपना जो है python का यूज होता है। उसके बाद known for its easy to understand syntax, ये किस वजह से जो है जानी जाती है मार्केट में, वो जानी जाती है यार इसका जो बेसिक से सिंटैक्स है, इजी टू अंडरस्टैंड सिंटैक्स है, या उसके लिए ये है मार्केट में जानी जाती है कि कोई भी बिगिनर फ्रेंडली बंदा अगर अपना python को सीखना चाहे तो बहुत ईजी वे में इसको सीख सकता है, ठीक है। तो ये चीज आपने क्लियर हुई। उसके बाद सेकंड जो अपनी scripting language आ जाती है वो है पीरल। इसके बारे में आपने ज्यादा नहीं सुना होगा, एक टाइम पे ये बहुत ज्यादा फेमस थी, बट इन करंट सिनेरियो ये उतने ज्यादा फेमस नहीं है, ज्यादातर लोग इसको यूज नहीं करते, बहुत ज्यादा ही लोग इसको यूज नहीं कर सकते हैं। पॉपुलर फॉर टेक्स्ट प्रोसेसिंग और सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटिव, अभी करंट में जो uh, जो पॉपुलर है ये बस, या किसकी वजह से, टेक्स्ट प्रोसेसिंग अगर कुछ काम करना है या फिर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क करने हैं, इसके लिए बस ये है पॉपुलर है। बाकी इसके अलावा अगर बात करें तो ये फेमस नहीं है। और ये फेमस क्यों नहीं है, वही बात है कि ये जो काम है ये बहुत ही स्पेसिफिक लोग करते हैं, ठीक है, तो उन्हीं वही इसके बारे में जानते हैं। बट अगर वाइडली ऑडियंस की बात करें तो वो ये चीज़ नहीं कर रहे होते हैं, तो इसके लिए अपन को पीरल लैंग्वेज के बारे में नहीं पता है, ठीक है। Known as the Swiss army knife for scripting language, ठीक है, इतनी अपन क्लियर हुई। और ये चीज़ ऐसा है कि यार पीरल लैंग्वेज आपके सिलेबस में है, है ना। अगर अपन बात करें कॉमन scripting language तो अपनी टोटल पांच scripting language है, ठीक है। जैसे मैं नाम गिनवा देता हूँ थोड़े से जो जितना मेरे को याद है, python हो गया, पीरल हो गया, अपना रूबी हो गया और जावास्क्रिप्ट हो गया, ये चार लैंग्वेजेस के नाम मेरे को याद है। बट इसमें से भी जो अपने आपके सिलेबस में जो आने वाली है वो पूछे जाता है या फिर जिसके बारे में बात करी जाएगी एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो सिर्फ पूछे जाएगा python और पीरल के बारे में। तो इन्हीं दो लैंग्वेजेस को लेके अपन आगे चीजें कर रहे होंगे, है ना। अभी अपन लोग जान लेते हैं क्या क्या है, बट आगे जब अपन काम कर रहे होंगे वो पीरल और python के बेस पे कर रहे होंगे, ठीक है। उसके बाद थर्ड आ जाती है अपनी जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट क्या है, primarily use for client side web development, ठीक है। क्लाइंट साइड वेब डेवलपमेंट मतलब बैक एंड वेब डेवलपमेंट के लिए जो है जावास्क्रिप्ट का यूज किया जाता है। उसके बाद makes website interactive and responsive, जो अपनी वेबसाइट्स हैं ये मतलब वेब डेवलपमेंट की फील्ड में काम आता है। जब अपन वेब डेवलपमेंट सीखते हैं ना, सबसे पहला अपन को सीखना पड़ता है फ्रंट एंड। फ्रंट एंड में क्या आ जाता है अपना H T M L, C S S, JavaScript. उसके बाद फिर बैक एंड सीखने के लिए नोड जेएस ये सब सीखना पड़ता है, है ना। तो ये फ्रंट एंड या फिर थोड़ा बहुत बैकएंड भी इसमें आता है, तो इसके लिए जो है वेब डेवलपमेंट के लिए अपना जावास्क्रिप्ट यूज करते हैं। वही चीज लिखी है, primarily use for client web development और makes website interactive and responsive, जो अपनी वेबसाइट है उसको इंटरैक्टिव और रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए ये वर्क करता है, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको नोट कर लेना है, देन फिर अपन आगे बढ़ेंगे। मैं पहले इस चीज़ को हटा देता हूँ जिससे क्लियर लगे आपको, और आप वीडियो को पॉज करके इस चीज़ को नोट कर सकते हैं, देन फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए अब देख लिया जाए आखिर फोर्थ और फिफ्थ कौन कौन सी और, और अपनी scripting language है। फोर्थ अपनी जो scripting language आती है वो होती है रूबी लैंग्वेज, ठीक है। Known for web development Ruby on Rail framework, Ruby और रेल फ्रेमवर्क जो है अपने वेब डेवलपमेंट जो यूज किए जाते हैं, ठीक है। मतलब सिंपली अगर बात करें तो वेब डेवलपमेंट की फील्ड में रूबी लैंग्वेज का यूज है। उसके बाद focus on simplicity and productivity, ठीक है। फोकस इसका करती है सिंप्लिसिटी पे और प्रोडक्टिविटी को इनहेंस करने पे। उसके बाद लास्ट जो अपनी scripting language आती है वो है bash shell script use for automating task, जो अभी बात किया, ठीक है, टास्क को ऑटोमेट करने के लिए, ठीक है, किसमें, लिनक्स और यूनिक्स में, ऑपरेटिंग सिस्टम में। Very common in system administrative at develop dev ops, ठीक है। तो ये कुछ चीजें हैं, ये कुछ scripting लैंग्वेजेस है अपनी। सबसे पहली अपनी बात हो गई किसकी, python की, सेकंड अपना पीरल, थर्ड हो गई अपनी जावास्क्रिप्ट, फोर्थ हो गई अपनी रूबी और फिफ्थ हो गई अपनी बैश, ठीक है। तो ये कुछ अपनी scripting language, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि बताइए जो अपनी कितने प्रकार कौन कौन सी scripting language है, ठीक है, कॉमन scripting लैंग्वेजेस के नाम बताइए। तो आप यही जो है अपनी scripting language को लिख दिएगा, उसके बाद ये जो पॉइंट्स लिखे हैं इसमें उसको थोड़ा सा डिफाइन कर देगा, ठीक है, जिसके एग्जाम पे थोड़ा अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। और मैं वही चीज़ बोलूंगा, एग्जाम में अपन को आंसर को पैराग्राफ की फॉर्म में प्रेजेंट करके नहीं आना है, उसमें अपन को क्या करना है कि पॉइंट्स की फॉर्म में, जिस तरह से मैं लिखवा रहा हूँ उसी तरह से आप नोट्स बनाइए और एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है इसी तरह से जो है आप चीज़ों को डिफाइन करिएगा, ठीक है। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, देन फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए अब आगे बढ़ा जाए, why learn scripting language. Scripting language को अपन को क्यों सीखना है, सीखना चाहिए, ठीक है, क्योंकि अपन इस कोर्स में अपन scripting language ही सीख रहे हैं, python और पीरल, है ना। तो ये अपन को क्यों सीखना चाहिए, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, उसके बारे में आप थोड़ी बात कर लेते हैं, ठीक है। रीजन टू लर्न, सबसे पहला ऑटोमेशन और रिपीटिव टास्क, ठीक है। अगर अपन को लाइफ में ऐसा होता है कि आगे चल के अपन को रिपीटिव टास्क या फिर अपन बोले ऑटोमेशन के लिए अपन को यूज करना पड़े, ठीक है, तब अपन जो है scripting language का यूज कर सकते हैं। जैसे save time by automating manual process. Manual process अपन बार बार जो चीजों को कर रहे होते हैं उसको ये कर देता है, ऑटोमेट कर देता है, जिससे अपना जो है टाइम बचता है। उसके बाद easy to learn for beginner, अगर कोई बिगिनर फ्रेंडली बंदा है जिसको कोडिंग का सी नहीं पता है, ठीक है, प्रोग्रामिंग का पी नहीं पता है, तो अगर वो डायरेक्ट सी प्लस में जंप करेगा ना, उसको ऐसा लगेगा यार भाई मैं किस दुनिया में आ गया, है ना। उसको वो कोड देखेगा चलते हुए और चीज़ समझ भी नहीं आ रही, तो बोलेगा अरे मेरे को नहीं सीखना, मैं छोड़ देता हूँ। बट वहीं अगर बात करें कोड जो अपनी scripting language जो बहुत ज़्यादा ईजी होती है, scripting language python की बात करें तो python बहुत ज़्यादा ईजी होती है। अगर वो पहली बार उसको सीखना स्टार्ट करेगा तो यार बोलेगा ये तो सिंपल सी लैंग्वेज है, जो मैं बोल रहा हूँ अगर प्रिंट करना है तो प्रिंट करके लिख रहा हूँ वो प्रिंट हो जा रहा है, अगर मैं इंटीजर लेना चाहता हूँ इंटीजर ले रहा है, गेम वेम बनाना है आराम से बना ले रहा हूँ, ठीक है, वेब डेवलपमेंट करना है कुछ इंटरफेस बनाना है वो भी आराम से कर ले रहा हूँ, लाइब्रेरीज इतनी सारी है, तो ईजी टू लर्न है बिगिनर के लिए, इसलिए जो है अपन scripting language सीख सकते हैं, ठीक है। Great for those new to programming due to simple syntax, ठीक है। अभी जो बात करी मैं जो जो बोलता जाऊंगा ना वो सारी चीजें आपको इसमें लिखेगी, तो आपको उतना ज्यादा वर्ड पे भी नहीं जाना पड़ेगा यार भैया इतनी कॉम्प्लेक्स लैंग्वेज में आपने नोट्स लिखवाए, तो जो जो मैं बोलता जाऊंगा बस आप समझते जाइए। इसलिए मैं बस चीज़ों को नोट जो है रीड करते हुए आपको बताते चल रहा हूँ, जिससे जब आप खुद इसको नोट्स बनाए और एक बार पढ़े ना तो आपको कुछ नया ना लग रहा हो, ठीक है। उसके बाद बात करें integration with other tools, work similarly with other applications, languages and systems, ठीक है। uh, ये आराम से अदर टूल्स के साथ क्या करती है, इंटीग्रेट हो जाती है। उसके बाद रैपिड प्रोटोटाइपिंग, अगर वही अभी जो इससे पहले भी बात कर रही थी कि अगर किसी चीज़ का अपन किसी ऐप्स का अगर कोई क्लाइंट बोल रहा है मेरे को इस चीज़ का एक प्रोटोटाइप बना के दो, तो अपन को जल्दी जल्दी प्रोटोटाइप बनाने के लिए जो है python प्रोग्रामिंग scripting language आराम से हेल्प करती है। वही लिखिए rapid prototyping, quickly build and test small applications और स्क्रिप्ट, ठीक है। उसके बाद broad application from web development to system administrative, scripting language are versatile, ठीक है। ब्रॉड एप्लीकेशन से इसकी अगर बात करें वेब डेवलपमेंट की भी बात करें या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटिव की बात करें या टास्क को ऑटोमेट कराने की बात करें या थोड़े बहुत छोटे मोटे गेम्स बनाने की बात करें जो अपन बचपन में खेला करते हैं सांप सीढ़ी वाला गेम, वो अपने कीपैड वाले नोकिया के मोबाइल में, तो वो भी आराम से इस लैंग्वेज की मदद से बना सकते हैं। और मैं यूनिट कंप्लीट करवाने के बाद, ठीक है, जो अपनी यूनिट कंप्लीट होगी उसके बाद मैं आपको एक गेम भी बना के दिखा रहा हूँ, ठीक है, एक एप्लीकेशन बना के दिखा रहा हूँ, जिससे आप इस चीज़ को जो आप पढ़ा है ना आपने, अब कॉलेज वाले तो क्या है आपको थ्योरी थ्योरी पढ़ाएंगे, बट मैं आपको थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल पढ़ाते हुए भी, ठीक है, प्रैक्टिकल भी सिखाते चलूंगा, जिससे आपको मान लो कभी एग्जाम में ऐसा हो कि आप थ्योरी भूल जाते हैं, तो अगर प्रैक्टिकली चीज़ें याद रहेगी ना तो आप क्या है थोड़ा बहुत तो कुछ एग्जाम में लिख ही देंगे, है ना। तो वो चीज़ अगर रहेगी, उसके बाद जब अपन ये पांच यूनिट कंप्लीट कर रहे होंगे तब आपके लिए एक सेक्शन डाल दूंगा कोर्स में, ठीक है, लास्ट वाला, जिसमें अपन जो अभी तक अपन ने पढ़ा उसको प्रैक्टिकली यूज करके अपन एक गेम बनाएंगे और एक ऐप बनाएंगे, ठीक है, ऐप नहीं वेब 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 एप्लीकेशन बनाएंगे, ठीक है। तो इसको आपको नोट डाउन कर लेना है, then फिर अपन आगे बढ़ रहे होते हैं। तो इसको मैं थोड़ा सा रब कर देता हूं, then फिर अपन आगे बढ़ते हैं। चलिए चलिए तो इसी के साथ आज के वीडियो ही कंप्लीट होता है। वीडियो लेक्चर कैसा लगा उसका रिव्यू मुझे कमेंट सेक्शन में देना। ये अपना डेमो लेक्चर है, इसके बाद मैं तीन से चार डेमो लेक्चर डालूंगा, जिससे आपको कम से कम एक कनेक्ट लगे कि आ, क्या भैया जो पढ़ा रहे हैं, जो समझा रहा है वो मुझे समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है। वो तीन चार आप वीडियो में देख लेगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि यार भैया समझा रहा है और मुझे समझ में आ रहा है, तो सिंपल आपको क्या करना है, EDUCATION POINT ONLINE करके ऐप है, या जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसी वीडियो के, या फिर आप प्ले स्टोर पे जाके देख सकते हैं, है ना। वहाँ पे जाके आप जैसी EDUCATION POINT ONLINE सर्च करेंगे, वीडियो ऐप को डाउनलोड कर लेना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद वहाँ पे आपको सर्च करना RGPV diploma scripting language, या सर्च बॉक्स सर्च बॉक्स पे आप scripting language ही सर्च करेंगे, आपके सामने कोर्स आ जाएगा, आप परचेज करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब पढ़ के, क्योंकि अपन बहुत ऐसी चीज़ को पढ़ेंगे यार, यूनिट जो अपन करवाई है वो तो पढ़ेंगे, ठीक है, कॉलेज में आपको थ्योरी करवाएंगे, बट मैं आपको प्रैक्टिकली के साथ साथ, ठीक है, अपन पेन टैब में अपने जो अपना कंप्यूटर स्क्रीन है वहाँ पे भी कोड करते हुए चीज़ों को पढ़ेंगे, और जो चीज़ थ्योरी लिखने लायक होगी वो चीज़ लिखेंगे भी, है ना। और लास्ट में जो है इस चीज़ को कंपाइल्ड करके एक अपन को गेम भी बना रहे होंगे और अपना जो वेब एप्लीकेशन वो भी बना रहे होंगे, ठीक है। तो बहुत मज़ा आएगा पढ़ने में। अगर आपको लगता है तो आप कोर्स लेके पढ़ सकते हैं। और वैसे भी यार कि अपने जो तीन कोर्सेज हैं यूट्यूब पे वो अपने फ्री करें, जैसे अपना एल्गोरिथम हो गया, उसके अलावा कंप्यूटर प्रोग्रामिंग हो गया और कंप्यूटर आर्किटेक्चर हो गया। ये तीन सब्जेक्ट जो है आपके लिए यूट्यूब पे एब्सोल्युटली फ्री रहने वाले हैं। बस दो सब्जेक्ट जो है पेड हैं, पहला डाटा स्ट्रक्चर और scripting language. अगर आपको लगता है तो आप कोर्स लेके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को यहीं कंप्लीट करते हैं। वीडियो लेक्चर कैसा लगा उसके लिए मुझे कमेंट सेक्शन में देना, जिससे मैं चीज़ों को इंप्रूव कर पाऊँ, है ना। तो कंप्लीट करते हैं वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए बाय बाय।